अपना चाप्टर मीन्स ऑप्रोडक्षण और यह उसका पार्ट नमबर टू जहां पे जितने भी रिमेनिंग टॉपिक्स इस चाप्टर के वह हम कवर करने वाले हैं तो बिना किसी दिरीगे शुरू करते हैं अपना काम जय सिरियाम ऑके तो स्टाट करते हैं अपने पहले सिस्टम का पुले हैं एक प्रोडक्षण के सिस्टम में क्या हो रहे है इसका चिसी को हम क्या बोल रहे हैं यह अपर प्रोडक्شन बोलते हैं वह फिनिष ने इस्टे एंकिन के ठूरू इन clear है पहली लाइन, it may be technical और social, यह technical भी हो सकता है, social भी हो सकता है, MC की question आजाएगा, relation और production may be, option A, technical, option B, social, option C, both technical and social, option D, none of above, तो क्या डालोगे, option number C, क्या डालोगे, technical और social, relation और production, technical और social दोनों हो सकता है, in addition, इसके अलावा, इसके अलावा, input को own the means of production, that is the capitalistic और वर्गोईस, and those who do not, that is the worker or proletarian, क्या बोल रहा है यहापे, उपर वाली line के अलावा, ठीक है, अलावा यानि एडिशन में, क्या है, relation of the production है, वो बात करता है, वो refer करता है, relation between जो means of production को own करते हैं, ठीक है, और जो own नहीं करते हैं, तो अगे बोल रहा है, यहापे, according to Marx, history evolves through the interaction between the mode of production and the relation of production, by relation of production, Marx and Engels mean, the sum total of relationship that people must enter in order to survive, to produce and to reproduce their means of life, यहाब बोल रहा है, by relation of production, relation of production से Marx बोलना चारे, Marx का मतलब है कि some total of social relationship that people must enter into, एक ऐसा social relationship, some total of social relationship, जिसमें people enter करते हैं, इसके लिए अपने survival क्ले, अब अपने survival क्ले आपको क्या करना पड़ेगा, आपको goods जो है वो produce करने, अपने survival क्ले क्या है, goods produce करने, हमको खाना पीना है तो हम क्या करेंगे, अना जुगाएंगे, गेहूं चावल अगे रहा हुगाएंगे एक बार उगा लिया, काट लिया, खा गए उसके क्या हमको फिर से जरुवत पड़ेगी, हंजी सर बिल्कुल जरुवत पड़ेगी तो नहीं सिर्फ produce and to reproduce करेंगे उसको बार बार से उसका production करते रहेंगे देर मीन्स ओ लाइफ शर्वाइवल क्लिए हमारी लाइफ के लिए करते रहेंगे प्रड़ेश और रिप्रड़ेश करते रहेंगे मार्क्स एंग्स टिपिकली उस थर्म तो रिफर दा सोशो एकनोमिक रिलेशन्शिप्स करेक्टर स्थिक पिरिए और एक्जाम्पल फिर यहां से इसको रहने दो यहां पर यह जो है यह मार्क्स एंगल से इसको छोड़ दो यहां पर कट कर दो बखवास बात है में इंपर्टेंट बात क्या नीचे है it is contrasted with and also affected by what Marx called forces of production which refers to a combination of means of labor with labor power क्या मतलब हो रहे आपे? Marx बोलना चाह रही है forces of production मतलब यह जो forces of production है, शोट में लिख देता हूँ F.O.P forces of production का मतलब है, it is a combination इसका combination means of labor इसका combination means of labor with human labor power means of labor क्या होगा, labor करने के तरीके means of labor, labor मतलब क्या है, जो हम महनत कर रहे है जो हम महनत कर रहे है, economics मां उसको क्या बोलते है, labor अब वो महनत शरीर के थू भी हो सकती, physically कही हम पने समान उठा के दूसरी जगर लग दिया, labor है हम दिमाग से कुछ काम कर रहे है, calculation कर रहे है, दिमाग दोड़ा रहे है, strategy बना रहे है, mental labor है means of labor with human labor power, means of labor with human labor power, क्या है अपना courses of production according to marks, ठीक है समझना क्या बोल रहे है, topic अपना, capital as produce means of production, अभी तक अपन जो देख रहे है, part 1 में भी अपन ने देखा, main focus हमारा किस पे था, labor पे था, ठीक है, center हमारा picture का कौन था, labor था, धीरे दिरे हम क्या हो रहे है, थोड़ा सा capital के भी shift हो रहे है, ठीक है, यह chapter में आपको सिर्फ labor के बारे में बात नहीं कर रहे है, capital के बारे में बात कर रहे है, capital as means of, produce means of production, क्या इसका meaning है, capital is an important factor of production, further to gain productivity, improved version of capital, productivity बढ़ाने के लिए, क्या चाहिए है, improved version of capital, अब improved version of capital मतलब क्या, for example, factory है, factory में हमारी machines है, machine क्या हो गई है, पुरानी, अब productivity अपने को बढ़ानी है, modern technology की machine ल नहीं मशीन लेके, improved version of capital, इससे क्या होगा, नहीं मशीन से, latest technology वाली मशीन से बता, productivity बढ़ेगी, बिल्कुल बढ़ेगी, काम रहों मतेरियल में ज्यादा, output मिलेगा, बिल्कुल मिलेगा, तो by raising productivity, through improved capital equipment, more goods can be produced, and the standard of living can be, क्या होगा, यहापे, productivity बढ़ेगी, goods का production to as means of production, because these physical and non-financial inputs, create objects, that can eventually be given an economic value, क्या बोल रहा है, कि capital goods को हम sometime बोलते है, means of production, capital goods को क्या बोलते है, capital goods अच्छा क्या होते है, बच्छपन में अपन ने पढ़ा था, दो टाइप के goods होते है, एक होता है, consumer goods, दूसरा होता है, capital, एक क्या होता है, consumer goods, दूसरा क्या होता है, capital goods consumer goods वो गुड्स होते हैं, जो हम अपने direct satisfaction के लिए, जैसे एक chocolate हो गया, directly हम अपने उसको consume कर लिया, हमको क्या मिल गया, satisfaction, दूसरा क्या है, capital goods, capital goods वो गुड्स होते है, जो हम अपने company में, अपने factory में further production के लिए, यूज करते हैं, ठीक है, हम क्या करने है, उसको directly consume कर रहे है अपने factory में लगा रहे है, ताकि हम इससे और भी जादे क्या कर सके, production कर सके, ठीक है, और भी जादे इससे goods क्या कर सके, बना सके, तो ऐसे goods को क्या बोलते है, capital goods, अब capital goods को sometimes क्या बोला जाता है, means of production, इसको means of production क्यों बोला जाता है, because यह जो भी physical और non financial input create करते, जो भी object create कर या इस माइक को में बजार में बेचने जाओंगा या जहां से भी मैंने इस माइक को खरीद है क्या मुझे एक वैल्यू एक प्राइस पे करना पड़ा होगा इसी लिए कैपिटल को क्या बोला जाते है सम्टाइम्स बोला जाता है means of production क्यों क्यों कि हमारे वो अब जेक्ट कर देते हैं मार्केट में जिसकी एक एक क्या होती है economic वैल्यू होती है अब according to bb a follower of marks stated that capital is a produced means of production क्या बोल रहा है capital is a produced means of production capital is already produced means of production as other factors of production are used to produce capital in the economy capital के एक already produced means of production है यो क्यों कि जो बाकी factors of production है बाकी factors of production नहीं लेंड लेबर और एंटेपर्प्णर, टिसमें कैपिटल तो घू सुख वोल्राई तो अल्रेडी का जोआगि norm to अघूमें गें टिस तुफीन ग्रंटिशन और श्लेवेष जर्यी बाधी नर यूस्त बना रहें तो बना रहा रहें करें आते हैं आपन एक्स टॉपिक के थर्ड टॉपिक हमारा आज का देश्ट मोड ऑफ प्रॉडक्शन का लिखा है यहां पे इन पोस्ट क्लासिकल एज यानी पुराने ओल्डन ताइम्स के बारे में बात हो रही है यहां पे दा मोड़ प्रॉडक्शन वस डिफेरेंट तो देट मोड़ प्रॉडक्शन के थॉजए आछेंट अपक्लर मांन एकाल मृक्शन मॉड प्रॉडक्शन यह यहां मोड़ प्रॉडक्शन तो अवि स्प्वाब सब्सक्राइड इकशनएश्यां होगनीशन अंप रॉडक्शम means of production used by the given society such as factories and other facilities, machines and raw material. Mode of production मतलब क्या? Mode of production बुल रहा है, includes the means of production. Mode of production include कर रहा है means of production, जो एक society को मिले है, जैसे factory, other facilities ठीके, land वगे रहा हो गया, electricity वगे रहा है ये सब क्या हो गया? Other facilities, machines और raw material. In the Marxist theory of historical materialism, a mode of production is precise combination of productive forces which include human labour power and means of production. क्या बोल रहा है यहाँ पे? Mode of production. लिखना पड़ेगा मैं जै mode of production is equal to mode of production का मतलब यहाँ पे क्या बोल रहा है? It is a combination. किसका combination? Productive forces का. Productive forces मतलब क्या? Productive forces मतलब human labour power. क्या? Human labour power. HLP, human labour power. And, and यानि क्या करेंगे? Add. And means of production. ठीक है? Mode of production क्या है? Human labour power और means of production का क्या है? Combination है. ठीक है? Productive forces. क्या लिखा है यहाँ? Combination of productive forces which include human labour power or means of production. आगे classical Greek and Roman society are the most typical example of antique mode of production. ठीक है? जो Greek की सभ्यता थी और Roman सभ्यता थी बहुत समय पहले. जो वो जिस तरीके के goods बनाते थे उसको क्या बूला गया? antique mode of production. ठीक है? Most typical example. The forces of production associated with this mode include advanced agriculture, extensive use of animal in agriculture, industry and advanced trade network. क्या बोलना चारा है यहाँ पहे? की mode of production. पहले हमारा क्या था? डिफरेंट तरीके से हम क्या करते थे? Goods को बनाते थे? Agriculture करते थे. आज हमारा mode of production क्या होगे? Change होगे. Mode of production यहनी तरीका. Mode of production यहनी तरीका जरिया की किस तरीके से हम क्या कर रहे हैं? Production कर रहे है. पहले कैसे कर देते थे? यहाँ हाथ से सारा काम होता था. धीरे-धीरे चोटे-मूटे हमारे पास tools आ गए. ठीक है? Agriculture हम कैसे कर देते हाथ से ही कर रहे हैं? बीज उगा रहे हैं, गड़ा खोद रहे हैं, ठीक है? क्या कर रहे हैं? इसको सब काम हाथ से हो रहा है. फिर दीरे-दीरे हमारे पास क्या आ गए? Tools आ गए. जिससे क्या होगा हमारे कुछ काम easy हो गया. अब क्या हो गया? अब हमारे पास और ज्यादा modern tools आ गए है. ठीक है? क्या लिखा है? आप एडवांस agriculture techniques होगे रहे हैं हम यूज कर रहे हैं यहाँ पे. Tractor हो गया, pesticides हो गया, chemical fertilizer हो गया, यह सब हम यूज कर रहे है. ठीक है? एल वागे रखेत वे जूतने के अपना काम आता है, आयून समझ गए होगे. Mode of production. ठीक है? Last है आपका importance of means of production. Last क्या है? Importance of means of production. Means of production की importance क्या है? So the means of production is an idea that includes the social use of ownership of land, labor and capital needs to produce goods and services and their logistical distribution. क्या बोल रहे हैं यहापे? Means of production क्या है एक idea है? जो include करता है use of land, labor and capital. तो हमको लगते हैं goods और services को produce करने के लिए, उसका साथ ही साथ logistical distribution, यानि उसको distribute करने के लिए. क्या हम goods एक जगवे बना के उसको factory में बंद कर देते हैं, ताला लगा देते हैं? नहीं. हमको क्या करना है? Goods को market में भी बेचना है. तो नहीं सिर्फ goods के production के लिए हमको land, labor, capital चाहिए, बट उसके logistical distribution के लिए भी लोगों तक वो goods पहुँचे, उसके लिए हमको क्या चाहिए? Means of production. आगे लिखा है, means of production are the resources and tools that make it possible for products and services to get created. Means of production ही क्या है, वो resources और tools है, जिसके कारण products क्या है, और services क्या है, बन पारे, create हो पारे, अगर हमारे पास land नहीं होगा, labor नहीं होगा, capital ही नहीं होगा, तो क्या हम goods और services provide कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे. By the time of early industrial society, the means of production included machinery and raw materials in factory. पहले के जमाने में क्या होता था? Means of production हमारे क्या हो जाते थे? machinery और raw material. ठीक है, क्या हो जाते थे? machine और raw material. आजकल हमारे means of production क्या होगे? machine और raw material तो है ही है. उसके साथ ही साथ, it includes offices, computers and other technology. आजकल क्या होगे? टेकनलोजी बहुत जाद हम use करने लग ठीक है? जैसे पहले क्या होता था? हमको अगर कपड़े खरीदने है, physically हमको बजार में जाना है, वहाँ पर select करेंगे. आजकल क्या हो रहा है? technology की जासे online हो गया. पहले दवाई की medical store तक आपको जाके दवाई लेनी पड़ती थी. आजकल आप वह भी online order कर सकते हैं और फटा आप हो सकते हैं मुंबई से, बिहार से, अंडमान निकुबार से, जम्मू कश्मीर से, नागालेंड से, कहीं से भी MP से, बहुत सारे अलग अलग जगह से आप देख पा रहे हो क्यों? क्योंकि हमारे पास वो technology है. clear बात है एकदम हंजे सर, तो आजकल हम means of production में machine और raw material तो य क्या बोल रहे है, जो भी हमारे factors of production, अगें land labor, capital entrepreneur, वो क्या है, economy के, society के क्या है, building blocks है, जिसके कारण ही, जिसको use करते वही हम क्या कर पारे है, goods or services, produce कर पारे है. आगे, if a business houses can improve the efficiency of the factor of production, अगर कोई business house, यानि कोई business man समझ लो, वो क्या कर पारे है, can improve, अगर वो अपने improve कर प factor of production, it stands to reason that they can create more goods at a higher quality and perhaps a lower price, simple सी बात है, अगर आप latest technology use करोगे, modern machinery लगाओगे, तो उससे क्या होगा, आपका production जल्दी जल्दी हो जाएगा, आपकी production capacity बढ़ जाएगी, ठीक है, raw material कम लगेगा, तो उससे क्या होगा, cost भी आपका कम हो जाएगा, तो कम prices भी आपका क्या कर सकते हो, market में अपने product launch कर सकते हो, या आप क्या कर सकते हो, competitive product पे, competitive prices पे, market में product launch कर रहे हो, बट क्योंकि आपकी costing कम है, तो आपका profit margin यहाँ पर बढ़ जाता है, तो यह चीज यहाँ पर बोल रहा है कि businessmen improve कर सकते है, efficiency of factor of production, जिससे क्या होगा, वो ज्यादा से जादा हाई quality के goods बना पाएंगे at lower prices, any increase in production leads to economic growth as measured by the gross domestic product, जिसको हम प्यार से क्या बोलते है, GDP, ठीक है, GDP क्या होता है, एक country में, एक साल भर में मालो, जितने भी goods का production हुआ है, that is known as GDP, COVID के समय में सुन रहे होगे, इंडिया की GDP गिर गई, डाउन में हो गई, तो क्यों डाउन में हो गई इस पे कितना goods का domestic production हो रहा है, country में, कितना goods का production हो रहा है, that is known as GDP, अब lockdown है, factory बंद है, worker नहीं जा पारें, तो GDP बट अब ऑवियस है, नीचे जाएगी, clear है, अब यहाँ पर वही बोल रहा है कि अगर हमारी जो production है, जाधा बढ़ जाएगी, तो हमारी GDP भी क्या हो जाएगी GDP भी क्या होगी, नहीं बढ़ेगी, तो अगर किसी country की GDP बढ़ रही है, मतलब क्या है, लोगों को employment मिल रही है, लोगों को क्या मिल रही है, facilities मिल रही है, education मिल रही है, ठीक है, तो यह सब indicators होते है, clear बात है, last line क्या है, improved economic growth raises the standard of living by lowering cost and raising wages, ठीक है, rising wages, क्या हो रहा है, economic growth होग हम खाना खापाएंगे, ठीक है, बिना मिलावटी वाला प्योर जो खाना है, वो हम खापाएंगे, clear बात है, तो इससे क्या होगा हम healthy भी रहेंगे, long हमारी lifelong भी बढ़ जाएगी, हम क्या कर पाएंगे, ज्यादा समय तक actively काम भी कर पाएंगे, और हमारी country की economy growth में बहुत ज ठीक है, ऐसा कुछ भी नहीं है, दो पार्ट में चैप्टर अपन ने कवर किया, यह था आपका पार्ट नम्बर तू, इसे नोट पे इस लेक्चर को अपन यहीं पर wind आप करेंगे, कोई भी डाउट होगा, कमेंट सेक्शन आप लोग जो है, कमेंट कर देना, फटा फटा बने रहने के लिए, अपना धेर सारा valuable time देने के लिए, से अन्यवाद.